आप आप सबका फिर से स्वागत है हमारे चैनल कैबिन स्टेडी में तो जैसे कि आप जानते हों कि हम इस चैनल के थूप आपको नए नए वीडियो जो कि एजुकेशन और टेक्निकल रिरेटर होते हैं वो आपके लिए हम लेके आते रहते हैं तो इसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना मत भूले तो आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा वो रहेगा कि जावा में हम स्कैनल क्लासे को कैसे यूज करते हैं तो इसके लिए हम दो एक्जमपल करेंगे तो चलिए जल्दी से स्टार करते हैं तो इसके लिए हमें पैकेज की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है यूटिल इसकी मैं सारी क्लासे को असेसेबल कर रहा हूँ क्लास का नाम है यहाँ पे रख रहा हूँ एक्स एम पी एक्जमपल तो इसकी बॉड़ी स्टार्ट की है में मेथड़ तो यहाँ पे मैं स्कैनर क्लास का अबजेक्ट क्रेट कर रहा हूँ इकल टू न्यू इन तो यहाँ पे मेरे पास वेरियबल है इंट ए तो मैं पहले सबसे यहाँ पे सिस्टम.out.println यूज़ करके यहाँ पे मैसेज देता हूँ एंटर फॉस्ट नंबर तो यहाँ पे फिर मैं एक वेरियबल ले रहा हूँ इकल टू एसन मेरा अब्चेक्ट है .next जो मारा वो मैसेज रहेगा जो इंटिजर की फॉर्म में हमें रिजल्ट को रिटर्न करेगा तो इतनों को मैं कॉपी कर रहा हूँ फिर से तो यहां पे सेकंड नबर कर देते हैं तो यहां पे वेरियबल बी कर देते हैं यहां पे हमें एक और वेरियबल ले ले लेते हैं सी इकल टू ए प्लास बी तो जब हम स्क्रीम के साथ कर रहे थे वहां पे हमें जो रिटान हो रही थी वो स्क्रींग में रिटान हो रही थी तो इसके लिए हम इंटिजर वेरियबल नहीं रहे रहे थे इसे हमें अगर इंटिजर चाहिए था तो हम उसको पहले कनवर्ट करत तो हम इसको प्रिंट करवाते हैं तो यह हम पर हमारा जाएगा सम कॉनकाटिनेशन और सी तो चल्दी से इसकी हम सारी ब्रैकेट्स बंद कर देते हैं और अपने प्रोग्राम को सेव करते हैं तो इसम पी में मैंतर के अंतर कलास है तो हमने उसके अंदर इसको सेव कर रहा है यह मेरी डारेक्ट्री जावा प्रोग के अंतर है जावा सी एकस एंप डॉट जावा यह मेरा प्रोग्राम कमपाइल हो गया इसकी डॉट क्लास फाइल मेरे फोल्डर में क्रेट हो गई है अब इसको रन करेंगे जावा इसम्प इसने फर्स नमबर मांग गए तो इसका जो सम है वो आपके सामने आ गया है तो यूजर की इंपूट का यह बिलकुल सिंपल सा मै के फंक्शन की फॉर्म के अंदर लेके आएंगा तो सबसे पहले तो हम हम यहां पर एक फंक्शन बनाते हैं पबलिक अरुट इंपूट यह मेरा फंक्शन हो गया इसकी बॉडी मैंने यहां पर स्टार्ट कर दी तो यह फंक्शन मेरा यहां तक काम करेगा वेरियबल्स को मैं बाहर रख लेता हूँ यह मेरे गलोबल वेरियबल्स हो जाएंगे तो यहां पर A आजाएगा यहां पर B आजाएगा यहां पर C आजाएगा तो second number तक की मैं इन्पूट चाहता हूँ तो मैं यहां इसको बंद कर रहा हूँ तो इसके बाद एक और फंक्शन क्रेट करेंगे अब क्लेक वाएट सम तो इसके अंदर हम इसका जो भी result है उसको प्रिंट करवा देंगे तो यह फंक्शन नमरा यहां तक रहे तो इसके बाद हम यहां से अपना मेर मेतल हटा देते हैं तो जो हमारी करली प्रैकेट्स हैं इस मेतल की यहां पर बंद हो गई है इसकी यहां पर बंद हो गई है और एक उपर से जो आ रही थी वो यहां पर बंद हो गई है और यहां पर हम इसको एक और क्लास बनाएंगे इसकी बादी स्टार्ट करेंगे और में मेतल इसमें डालके इनके अबजेक्ट क्रेट करेंगे तो उपर हमारा जो क्लास है उसका नाम है जो उपर हमारी क्लास है उसका नाम है इसका अबजेक्ट मैं बनाऊंगा ob1 equal to new bxmp तो यह मेरा एक object गेट हो गया है अब मैं methods को call करूँगा object के साथ ob. ob1 है हमारा object ob1.input ob1.sum तो इसको एक बार भी हमें जो save करना होगा exmp1 के नाम पे save करना होगा तो एक बार देखते हैं exmp1 तो पहला number माग रहा है तो दूसरा number मैं दे रहा हूँ 3 तो इसका साम माग गया 5 तो इस तरीके से आप अपनी scanner class को use कर सकते हैं तो use करने के लिए आपने दो तरीके देखे हैं हमारे इस lecture में तो एक समसे पहला तरीका था कि simple हम एक class के अंदर use करेंगे अभी इस program में हम दो classes use कर रहे हैं तो इसमें एक जो important बात जो आप ध्यान में रखेंगे कि आप जो भी main method बनाएंगे जिस class में बनाएंगे उसी नाम से उसको save करेंगे तो इसमें जो हमारी first class है वो है exmp और जो हमारी दूसरी class है exmp2 तो compiler जो compilation करेगा वो यहां से करेगा start करेगा वो उसका entry point रहेगा तो उसके अंदर हमने एक input के लिए scanner classes को डाल रखा है और एक method बना रखा है जिसमें हमने global variables की form के अंदर दो को sum की है और उस object को हमने call करती है तो इस तरीके से आप scanner class को अपने accordingly use कर सकते हैं तो यह बहुत ही important topic है तो I hope कि आपको यह lecture अच्छा लगा होगा यह beginners के लिए बहुत अच्छा एक startup है तो अगर आपको यह lecture अच्छा लगा है तो kindly हमारे चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए और अगर आपको कोई इसमें परिशानी आ रहे है तो आप please comment करके हमें बताइए तो cabin study आपके लिए इसी तरीके के education related lectures और technical related lectures लेके आजिर होता रहेगा तो kindly से subscribe और इसका bell icon दबाना मत दूलिए ताकि नई notification आपको सबसे पहले में Thanks for watching